Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
स्वागत है दोस्तों tricks ka adda में फिर से आप सभी का एक बार स्वागत है। आज हम लोग देखेंगे करंट अफेयर के बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट्स यानी केंद्रीय बजट 2020 और 21 को देखेंगे। जो हाल ही में जो बजट पेश हुआ है, केंद्रीय बजट 2020-21 के लिए जो पेश हुआ है उसको हम लोग देखेंगे कि इससे संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन को हम लोग देखेंगे जो एग्जामिनेशन में आता है। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसमें पहला क्वेश्चन है कि आम बजट 2020-21 किसने प्रस्तुत किया, यानी किसने पेश किया, तो निर्मला सीतारमन के द्वारा पेश किया गया। तो अगर क्वेश्चन अगर किया जाए कि निर्मला सीतारमन अभी कौन से पद पे अवस्थित है, कौन से मंत्री हैं, तो अभी भारत के वित्त मंत्री के पद पे अवस्थित हैं। दूसरा क्वेश्चन है कि निर्मला सीतारमन द्वारा देश के शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए किस संस्था के गठन का घोषणा किया गया है, यानी किस संस्था के स्थापना का घोषणा किया गया है देश के शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए। तो इसका जो नाम है संस्था का स्टडी इन इंडिया कार्यक्रम, यानी स्टडी इन इंडिया को प्रारंभ किया गया है भारत में शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए। ये किसके द्वारा जारी किया गया है, तो निर्मला सीतारमन के द्वारा वर्ष 2020-21 का जो बजट जो प्रस्तुत किया गया है उसमें इस बात को बताया गया है। अगला क्वेश्चन है कि वर्ष 2020-21 के बजट के तहत किस वर्ष तक किसानों के आय को दुगना करने का लक्ष्य रखा गया है, तो इसका जो आंसर होगा वर्ष 2022 तक। और किस कार्यक्रम के तहत अगर पूछा जाएगा तब 16 सूत्री कार्यक्रम के द्वारा इस बात को रखा गया है कि किसानों का आय को दुगना करना है, तो किस वर्ष तक लक्ष्य रखा गया है, तो ये 2022 तक रखा गया है। ये वर्ष 2020-21 के बजट में इस बात को प्रस्तुत किया गया है। अगला क्वेश्चन है कि वर्ष 2020-21 के बजट के घोषणा के अनुसार भारत की जो अर्थव्यवस्था है दुनिया की कौन सी बड़ी अर्थव्यवस्था है, तो इसका जो आंसर होगा वो पांचवी है। यानी बजट जो घोषित किया गया है, इस वर्ष जो बजट पेश किया गया है उसके तहत विश्व में भारत का जो स्थान है वो बड़ी अर्थव्यवस्था के क्रम के अनुसार देखा जाए तो पांचवा स्थान पे आता है। अगला क्वेश्चन है कि टीबी के खिलाफ कौन सा अभियान की शुरुआत करने की घोषणा किया गया है, तो इसका जो आंसर होगा टीबी हारेगा देश जीतेगा। समझिए वर्ष 2020-21 के बजट में इस बात को जारी किया गया है। कौन सी अभियान को जारी किया गया है, तो टीबी हारेगा देश जीतेगा ये अभियान है। और जो टीबी खत्म करने का जो लक्ष्य रखा गया है वो कब तक रखा गया है, तो 2025 तक इस बात को लक्ष्य रखा गया है। अगला क्वेश्चन है कि बजट 2020-21 के तहत शिक्षा पर कितना राशि आवंटित किया गया है, तो इसका जो आंसर होगा बानवे हजार तीन सौ करोड़।
राशि प्रदान किया गया है, ये शिक्षा पर आवंटित किया गया है। वर्ष 2020 और 21 के बजट में इस बात को प्रस्तुत किया गया है। अगला क्वेश्चन है कि बजट 2020-21 की घोषणा में दूध, मांस, मछली सहित खराब होने वाले सभी चीज़ों के वस्तुओं के लिए किस चीज़ के स्पेशल चीज़ शुरू किया गया है, यानी दूसरे स्थान पे भेजने के लिए इसको प्रस्तुत किया गया है, यानी प्रारंभ करने का योजना बनाया गया है। तो इसका जो आंसर होगा किसान रेल, यानी किसान रेल प्रारंभ करने की घोषणा किया गया है वर्ष 2020-21 के बजट के अनुसार। अगला क्वेश्चन है कि बजट 2020-21 के तहत आदिवासी यूनिवर्सिटी की घोषणा कहाँ किया गया है? तो इसका जो आंसर होगा वो रांची में किया गया है। कहाँ किया गया? तो रांची में किया गया। अगला क्वेश्चन है कि वर्ष 2020-21 पीपीपी मॉडल पर कितने स्मार्ट सिटी शहर विकसित करने की घोषणा की गई है? तो इसका जो आंसर होगा पाँच, यानी नए जो पीपीपी मॉडल है उस पर कितने स्मार्ट सिटी शहर विकसित करने का जो योजना बनाया गया है, तो इसका जो आंसर होगा पाँच। अगला क्वेश्चन है कि हर घर पाइप से पानी पहुंचाने के लिए कितना राशि आवंटित किया गया है वर्ष 2020-21 के बजट में? तो इसका जो आंसर होगा तीन दशमलव छः करोड़ की राशि आवंटित किया गया है वर्ष 2020-21 में हर घर तक पाइप से पानी पहुंचाने के लिए। अगला क्वेश्चन है कि बजट 2020-21 के लिए कितना, अगला क्वेश्चन है कि बजट 2020-21 के लिए कितना राशि आवंटित किया गया है? तो बजट 2020-21 के लिए जो राशि आवंटित है एक दशमलव दो लाख करोड़ राशि आवंटित किया गया है वर्ष 2020-21 के बजट के लिए। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि हमारे चैनल पर बहुत अच्छे अच्छे वीडियो आते रहते हैं तो आपको सबसे पहले पहुंचेगा और ये बिल्कुल फ्री है। बजट 2020-21 के अनुसार हेल्थ सेक्टर में कितने राशि आवंटित किए गए हैं? तो इसका जो आंसर होगा उनहत्तर हजार करोड़। यानी हेल्थ सेक्टर की अगर बात किया जाए कि वर्ष 2020-21 के बजट में हेल्थ सेक्टर पे कितना राशि आवंटित किया गया है, तो इसका जो आंसर होगा उनहत्तर हजार करोड़। कि बजट 2020-21 के तहत युवाओं को तटवर्ती इलाकों में रोजगार देने के लिए कितने सागर मित्र केंद्र स्थापित किए जाएंगे? यानी वर्ष 2020-21 में ये जो तटवर्ती क्षेत्रों में जो युवा हैं उनको रोजगार के लिए कितने सागर मित्र केंद्र की स्थापना करने का जो लक्ष्य रखा गया है, तो इसका जो आंसर होगा तीन हज़ार सतहत्तर, यानी तीन हज़ार सतहत्तर सागर मित्र केंद्र की स्थापना करने का लक्ष्य रखा गया है। अगला क्वेश्चन है कि बजट 2020-21 के अनुसार स्वास्थ्य भारत मिशन को कितना राशि प्रदान किया गया है? तो इसका जो आंसर होगा बारह हज़ार तीन सौ करोड़।
समझिए, इसका जो आंसर होगा 12,300 करोड़ जो राशि प्रदान किया गया है ये स्वस्थ भारत मिशन को प्रदान किया गया है। अगला क्वेश्चन है कि 5 लाख से 7 लाख तक की आय पर कितना टैक्स निर्धारित किया गया है? समझिए, तो 10%, पहले कितना था तो 20% था, यानी 5 लाख से अगर कम अगर आय है तो उस पर तो टैक्स लगेगा ही नहीं, लेकिन अगर 5 लाख से अधिक अगर टैक्स है तब उस पर टैक्स लगेगा, और सभी का टैक्स स्लैब अलग अलग है। समझिए, यानी अगर क्वेश्चन किया जाए कि 5 लाख से 7.5 लाख तक की आय पर जो टैक्स लगेगा वो कितना लगेगा, तो 10% लगेगा। 7.5 लाख से 10 लाख के बीच में जो लगेगा वो कितना लगेगा, तो 15% लगेगा। यानी 7.5 लाख से लेकर के 10 लाख तक के बीच में जो लगेगा वो कितना, 15% लगेगा। 10 लाख से लेकर के 12.5 लाख तक के जाए पर 20% लगेगा। तो इस क्वेश्चन से इतना जानकारी मिलता है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कि बजट 2020-21 के तहत टूरिज्म को बढ़ावा देने हेतु कितने राशि आवंटित किए गए हैं? तो इसका जो आंसर होगा वो 2500 करोड़, यानी वर्ष 2020-21 का जो बजट जो तैयार किया गया है इसके तहत जो राशि जो आवंटित किया गया है टूरिज्म बजट, टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए, तो टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए जो राशि प्रदान किया गया है ये 2500 करोड़ रुपए प्रदान किए गए हैं। अगला क्वेश्चन है कि केंद्रीय बजट 2020-21 संसद में कब पेश किए गए? तो इसका जो आंसर होगा 1 फरवरी को प्रस्तुत किया गया है। अगला क्वेश्चन है कि बजट 2020-21 किन बातों पर केंद्रित रहा है? तो इसका जो आंसर होगा गवर्नेंस, ईज ऑफ लिविंग और वित्तीय क्षेत्रों पे ये डिपेंड रहा है, यानी केंद्रित रहा है, इस पे अधिक फोकस किया गया है इन बातों पर, जो वर्ष 2020-21 का जो बजट है। अगला क्वेश्चन है कि बजट 2020-21 के तहत राजकोषीय जो घाटा रखा गया है उसका कितना प्रतिशत रखा गया है? तो ये 3.5% रखा गया है। 3.5% जो रखा गया है ये राजकोषीय घाटा के रूप में रखा गया है वर्ष 2020-21 के बजट में। अगला क्वेश्चन है कि वर्ष 2025 तक कितने नए एयरपोर्ट शुरू करने की घोषणा किया गया है? तो इसका जो आंसर होगा 100, यानी 2025 तक नए जो एयरपोर्ट बनेंगे वो 100 नए एयरपोर्ट बनाने का लक्ष्य रखा गया है इस वर्ष के बजट में। अगला क्वेश्चन है कि प्रदूषण के निवारण के लिए कितना राशि आवंटित किया गया है? तो प्रदूषण के निवारण के लिए 4400 करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। अगला क्वेश्चन है कि नवीनीकरण ऊर्जा के क्षेत्र के लिए कितने करोड़ <clears throat> नवीनीकरण ऊर्जा के क्षेत्र के लिए कितने करोड़ राशि का आवंटित किए गए हैं? तो इसका जो आंसर होगा 20,000, यानी नवीनीकरण ऊर्जा के लिए 20,000 करोड़ राशि आवंटित किए गए हैं वर्ष 2020-21 के बजट में।
तो वर्ष दो बजट 2020-21 में निर्मला सीतारमन ने कितने रेलवे स्टेशन पर वाईफाई की सुविधाएं शुरू करने की घोषणा की हैं? तो इसका जो आंसर होगा 550, यानी अब 550 और यानी जितना हो गया उसके बाद भी 550 रेलवे स्टेशन को और भी वाईफाई सुविधा से लैस करने की व्यवस्था किए जाने की घोषणा किए गए हैं। अगला क्वेश्चन है कि भारत के किस राज्य में पहला डिजिटल बजट पेश किया गया? तो इसका जो आंसर होगा उत्तराखंड, यानी उत्तराखंड में सबसे पहले डिजिटल बजट को पेश किया गया। अगला क्वेश्चन है कि बजट 2020-21 में महिला किसानों के लिए कौन सी योजना की घोषणा किया गया है? तो इसका जो आंसर होगा धन लक्ष्मी योजना। यानी क्वेश्चन अगर पूछा जाए कि धन लक्ष्मी योजना का संबंध किसी से है, तो ये महिला किसान से इसका संबंध है। तो ये बजट से महत्वपूर्ण क्वेश्चन था। और भी हम लोग देखेंगे बजट से महत्वपूर्ण क्वेश्चन को। अब देखते हैं ये करेंट्स का क्वेश्चन था, अब देखते हैं इससे संबंधित और कुछ महत्वपूर्ण तथ्य को हम लोग देखते हैं। तो देखिए बजट शब्द का प्रयोग अगर पूछा जाए कि सबसे पहले कहाँ किया गया था या इसका अर्थ क्या होता है, ये सभी क्वेश्चन को हम लोग देखेंगे। तो बजट शब्द का जो अर्थ होता है चमड़े का थैला होता है, यानी क्वेश्चन अगर किया जाए कि बजट शब्द का अर्थ क्या होता है तो ये चमड़े का थैला होता है। अब क्वेश्चन अगर किया जाए कि बजट शब्द का प्रयोग सबसे पहले कहाँ किया गया था तो ये फ्रांस में किया गया था, यानी बजट शब्द का प्रयोग सबसे पहले 1803 में फ्रांस में किया गया था। अगला है कि बजट का सबसे पहले प्रस्तुत कहाँ किया गया था, तो बजट का सबसे पहले जो प्रारंभ किया गया था वो कहाँ, इंग्लैंड में किया गया था। सबसे पहले अगर प्रस्तुत क्या अगर बात आएगा तो इंग्लैंड के प्रधानमंत्री रॉबर्ट वालपोल के द्वारा सर्वप्रथम बजट को प्रस्तुत किया गया था। अब भारत में बजट प्रणाली का अगर संस्थापक अगर पूछा जाए तो जेम्स विल्सन को मानेंगे, समझे, यानी भारत में बजट जो शब्द है इसके जो जन्मदाता माने जाते हैं वो जेम्स विल्सन को माना जाता है। अगला पॉइंट है कि बजट की सूची में आता है, तो बजट समवर्ती सूची में आता है। अगला है कि बजट को कहाँ प्रस्तुत किया जाता है, तो बजट को लोकसभा में प्रस्तुत किए जाते हैं। अब देखिए, अब है कि सामान्य बजट को वित्त मंत्री फरवरी माह के अंतिम कार्य दिवस में पेश करता था, लेकिन अब वर्तमान समय में ये जो प्रस्तुत किया जाता है ये एक फरवरी को ही अब प्रस्तुत किया जाता है केंद्रीय बजट को, समझे। ये पहले जो था माह में अंतिम दिन में ये प्रस्तुत किया जाता था, लेकिन वर्तमान समय में अब एक फरवरी को ही प्रस्तुत किया जाता है। अगला पॉइंट है कि भारत का वित्तीय वर्ष कब प्रारंभ होता है, तो भारत का जो वित्तीय वर्ष प्रारंभ होता है एक अप्रैल से प्रारंभ होता है।
अगला पॉइंट है कि रेल बजट को सामान्य बजट से अलग कब किया गया था? तो ये 1924-25 में किया गया था। किस समिति के सिफारिश पे? तो एकवर्थ समिति के सिफारिश पे अलग किया गया था रेल बजट को आम बजट से। लेकिन वर्ष 2017 में भाजपा सरकार के द्वारा रेल बजट को केंद्रीय बजट में फिर से मिला दिया गया और एक ही समिति के सिफारिश पे मिलाया गया था, तो ये विवेक देवराय समिति के सिफारिश पे मिलाया गया था। अगला पॉइंट है स्वतंत्र भारत का पहला बजट 26 नवंबर 1947 को शनमुखम सेठी के द्वारा पेश किया गया था। अगर क्वेश्चन किया जाए कि स्वतंत्र भारत का सबसे पहला बजट किसने प्रस्तुत किया था, तो यह शनमुखम सेठी के द्वारा प्रस्तुत किया गया था। लेकिन अगर क्वेश्चन अगर किया जाए कि गणतंत्र भारत का सबसे जो पहला जो बजट पेश किया था वो किसने किया था, तो जॉन मथाई के द्वारा पेश किया गया था। क्योंकि क्योंकि भारत स्वतंत्र जो हुआ था वो उन्नीस सौ सैंतालीस में ही हो गया था, लेकिन भारत गणतंत्र हुआ था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। इस वजह से गणतंत्र अगर पूछा जाए तो जॉन मथाई, स्वतंत्र भारत का पूछा जाए तो शनमुखम सेठी के द्वारा बजट प्रस्तुत किया गया था। लेकिन भारत में सबसे अधिक बजट पेश करने का अगर किसी के पास अगर है तो मोरारजी देसाई के पास है। यानी सबसे अधिक अगर पूछा जाए कि बजट को सबसे अधिक बार किसने प्रस्तुत किया तो मोरारजी देसाई के द्वारा प्रस्तुत किया गया। और कितने बार किए हैं तो दस बार। ऐसे भी देसाई और दस मिलता जुलता है, इस वजह से हम लोग याद कर सकते हैं कि मोरारजी देसाई भारत का दस बार बजट पेश किए हैं। पॉइंट है कि भारत सरकार के बजट के आंकड़ों में कुल व्यय और कुल प्राप्तियों के बीच का जो अंतर होता है उसे बजटीय घाटा कहा जाता है। समझिए, बजटीय घाटा का अगर पूछा जाए तो <coughs> तो भारत सरकार के जो बजट है उसको आंकड़ों में कुल व्यय और कुल प्राप्तियों के बीच का जो अंतर होगा वही बजटीय घाटा होगा। अगला पॉइंट है कि आउटकम बजट को पहली बार किसने प्रस्तुत किया था, तो आउटकम बजट को पहली बार 25 अगस्त 2005 को पी चिदम्बरम साहब के द्वारा प्रस्तुत किया गया था आउटकम बजट को। अब देखिए कि शून्य आधारित बजट है। क्वेश्चन किया जाता है परीक्षा एग्जामिनेशन में आता है, अक्सर क्वेश्चन आता है कि शून्य budget kya hai, तो शून्य बजट यानी हर बार बिल्कुल नए सिरे से बजट तैयार करने का जो सिलसिला है, जो परंपरा है, इसी को हम लोग शून्य आधारित बजट हम लोग कहते हैं। यानी ऐसा नहीं कि इस वर्ष अगर शिक्षा पर अगर पाँच हज़ार करोड़ दिया गया तो कुछ राशि बच गया तो अगला साल इसी में से खर्च करेंगे, नहीं, ऐसा नहीं होता है। यानी फिर से, यानी हर बार नए सिरे से, जैसे इस बार पाँच हज़ार दिया गया नहीं खर्च हुआ तो फिर अगला साल हो सकता है कि और कम किया जाए या अगला साल छः हज़ार करोड़ कर दिया जाए, तो ये नए सिरे से फिर से इसको इतना राशि आवंटित किया जाएगा, ना कि ये बचा हुआ है इसी में से खर्च करना है। तो यही नए सिरे से बजट होता है, यानी बिल्कुल नए सिरे से बार बार जो बजट पेश करने की जो प्रक्रिया है इसी को शून्य आधारित बजट कहते हैं।
समझिए, अगला क्वेश्चन है कि भारत में शून्य आधारित बजट सर्वप्रथम पेश किसने किया था? तो शून्य आधारित बजट जो पेश किए थे राजीव गांधी के द्वारा वर्ष सतासी अठासी के लिए प्रस्तुत किया गया था। अब क्वेश्चन अगर पूछा जाए कि शून्य बजट किस देश का है, वो अमेरिका का देन है। समझिए, अगर क्वेश्चन अगर किया जाए कि सर्वप्रथम शून्य बजट का जो प्रयोग किया गया था वो कहाँ में किया गया था, तो यूएसए अमेरिका में सर्वप्रथम किया गया था शून्य बजट को। अगला पॉइंट है कि बजट पूर्व आर्थिक समीक्षा के लिए किसमें प्रस्तुत किया जाता है, लोकसभा में प्रस्तुत किया जाता है या नहीं? ये, ये सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में प्रस्तुत किए जाते हैं, न कि राज्यसभा में। राज्यसभा में नहीं प्रस्तुत किया जाता है, सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में ये समीक्षा के लिए प्रस्तुत किया जाता है। अगला पॉइंट है कि संविधान के किस अनुच्छेद के तहत वार्षिक वित्तीय बजट तैयार करने का उल्लेख है, तो इसका जो आंसर होगा 112, यानी संविधान के अनुच्छेद 112 के तहत वार्षिक वित्तीय विवरण यानी बजट तैयार करने का हमारे संविधान में उल्लेख किया गया है। अगला पॉइंट है कि राज्य सरकारों की बजट के संबंध में जो व्यवस्था दिया गया है ये किस अनुच्छेद में है, तो ये 202 में है। यानी राज्य सरकार का अगर पूछा जाए तो 202 अनुच्छेद के तहत बजट का उल्लेख है और केंद्र सरकार का अगर पूछा जाए तो 112 अनुच्छेद में इस बात को दिया गया है। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल बटन को जरूर प्रेस करें। चैनल पर नए नए वीडियो आते रहते हैं तो आपको चैनल पर सबसे हमारे वीडियो के माध्यम से सबसे पहले पहुंचे और ये बिल्कुल फ्री है, इसका कोई भी चार्ज नहीं है। और अपने दोस्तों के बीच अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा। धन्यवाद, जय हिंद।